अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फाइव का जो टॉपिक नंबर टू शुरू कर चुके हैं उसमें हम देखेंगे कि इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स के बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट टर्म हमें लिटरेचर रिव्यू के अंदर मिलती है जिसका नाम है डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट कंटेंट को इस्तेमाल करना। और हम यहाँ देखेंगे कि, कि डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट है क्या और ई बुक स्टोरी बुक्स को हम किस तरीके से चूज़ कर सकते हैं जो डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट ही हों। पर सबसे पहले हम देखते हैं ये टर्म क्या है। आ, ये जो टर्म है स्पेसिफाई की गई है the National Association for the Education of Young Children की तरफ से नाइनटीन नाइन्टी सेवन में। और इस टर्म का मतलब ये है कि इसको हम डी ए पी कहते हैं आ, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज के अंदर। और इसके अंदर ये बताया जाता है कि हम बच्चों के लिए जब भी कोई रीडिंग मटेरियल या एक्टिविटी या किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड कंटेंट या मटेरियल और एक्टिविटी चूज़ करते हैं, वो ऐसी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए जिससे बच्चों को मैक्सिमम बेनिफिट हो सके, बच्चे उसे सक्सेसफुली कर लें और वो उनकी उम्र के मुताबिक हो और जिससे उनको बेहतरीन तरीके से बेनिफिट हासिल हो सके। इसका मतलब है वो उनकी एज के मुताबिक होनी चाहिए और बच्चे वो उसे कर लें और मोस्टली बच्चे आ, वो उस एज के जो हैं वो उसे कर सकें। अब इसका मेथड क्या है? आ, सबसे पहले जब हम इस टर्म को यूज़ करते हैं तो हम साथ साथ ये मानते हैं कि बच्चे डायनामिक हैं। और डायनामिक होने का मतलब ये कि वो एक्टिव लर्नर हैं, वो सीखना चाहते हैं, वो सीख सकते हैं और हम उनके लिए जब भी इंटरेस्टिंग उनकी उम्र के मुताबिक, उनके इंटरेस्ट के मुताबिक मटीरियल लाते हैं जिससे वो इफ़ेक्टिवली सीखते हैं आ, तो उसके डेफिनेटली अच्छे असरात होते हैं। इसी के साथ आ, तीन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं जो इसी टर्म के अंदर इस्तेमाल होते हैं। पहली चीज़ ये कि बच्चों के लिए जो आप मटीरियल इस्तेमाल करें वो उनकी उम्र के मुताबिक हो। ये उम्र फ़िज़िकल उम्र नहीं है, ये उम्र उनकी मेंटल एज है, साइकोलॉजिकल एज है कि वो क्या लर्न कर सकते हैं किस उम्र तक। आपके लिए सिंपल से एग्जांपल है कि अगर आप एक छः या सात साल के बच्चे को एडिशन तो सिखा सकते हैं पर आप स्क्वायर रूट नहीं सिखा सकते। क्यों? क्योंकि उसके लिए ये सीखना मुश्किल है और उससे पहले जो टर्म सीखनी है अभी उसकी मेंटल एज इतनी हुई नहीं कि वो सीख सके। तो मोस्ट इफ़ेक्टिव क्या है, जो उस एज के मैक्सिमम बच्चे, मेजॉरिटी बच्चे जो चीज़ें इफ़ेक्टिवली और आसानी से और एक रीज़नेबल चैलेंज के साथ सीख लें। दूसरी चीज़ आती है इंडिविजुअलिटी डेवलपमेंटली अप्रोप्रिएट मटेरियल के अंदर। इंडिविजुअलिटी का मतलब ये है कि हम बच्चों में ये भी देखते हैं कि how they are different from each other. सारे ही बच्चे एक जैसे नहीं होते। आप उनको एक ही जैसा मटेरियल तमाम आपकी क्लास में जो बच्चे हैं वो बिल्कुल एक ही जैसे नंबर नहीं ले लेते या एक ही तरीके से नहीं सीख लेते। डेफिनेटली उनमें कुछ बच्चे इंडिविजुअलाइज्ड होते हैं, कुछ गिफ्टेड होते हैं, कुछ को एक्स्ट्रा सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो हम उसे आइडेंटिफाई करें कि कौन बच्चे हैं, आ, उनको हम असेस करें।
तीसरी चीज़ ये है कि जब हम मटेरियल चूज़ करते हैं, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट के लिए हो, कंटेंट है, एक्टिविटी है, तो हम ये देखें कि वो बच्चों के कल्चर से, उनकी सोशल सेटिंग से मैच होता हो। आ, ऐसा ना हो कि हम कुछ ऐसा मटेरियल दे रहे हैं बच्चों को और उसके अंदर कुछ ऐसी एग्जाम्पल हैं जो उन बच्चों ने कभी सुनी ही नहीं, देखी ही नहीं, ना वो उनकी कल्चर से रिलेट होती हैं, ना उनकी सोशल सेटिंग का हिस्सा हैं और वो उनको समझने में बहुत ही मुश्किल पेश आ रही है। तो इस चीज़ को भी हम अपने सामने रखते हैं एक्टिविटीज़ को डिज़ाइन करते हुए। इसका मतलब क्या हुआ, पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहले हमें असेस करना पड़ेगा इंडिविजुअल अप्रोप्रिएटनेस होती क्या है। आ, हर क्या हमारी क्लास में ऐसे बच्चे तो नहीं हैं जिनको इंडिविजुअलाइज किस्म की अटेंशन की या मटेरियल की ज़रूरत है, या वो मेन स्ट्रीम बच्चों में नहीं आते। टीचर्स को डिटर्मिन कर सकते हैं आ, बच्चों का जो करंट लेवल है रीडिंग का या राइटिंग का, स्पीकिंग का, लिसनिंग का, जिस भी लेवल के बच्चों को पढ़ा रहे हैं आ, उनको आ, देख सकते हैं, उनकी असेसमेंट ले सकते हैं, उनका टेस्ट ले सकते हैं और उसके थ्रू उनको अंदाज़ा हो सकता है कि बच्चे का इस वक्त रीडिंग लेवल क्या है, तो अब मैं किस किस्म की बुक जो है इसको इंट्रोड्यूस करवाऊँ। ये बहुत ज़रूरी है छोटे ग्रेड्स में और बहुत छोटे बच्चों के साथ। दूसरा ये है कि इंडिविजुअल अप्रोप्रिएटनेस के अंदर ये रेफ़र कर देते हैं हम चीज़ें कि हम ये देखें कि उसके डिस्टिंक्ट कोई लर्निंग करेक्टरिस्टिक तो नहीं है। फॉर एग्जांपल वो कहीं और से तो नहीं पढ़ के आया और मल्टीपल लैंग्वेजेस से तो इसका एक्सपोजर नहीं है, या ऑलरेडी तो उसकी रीडिंग स्किल्स बहुत बेहतर नहीं है, या उसकी प्रेफरेंस किस तरफ है और उसकी फैमिली हिस्ट्री किस किस्म की है कि वो कहाँ से आ रहे हैं, और क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। हम ये वेरिएशन देखते हैं इन तमाम चीज़ों के अंदर एक हमें रिलेशनशिप नज़र आता है, पर जिन भी चीज़ों में आपको एक रिलेशनशिप नज़र आ रहा है तमाम चीज़ों में कि बच्चा कहाँ से आया है, आ, उसका इंडिविजुअल जो रीडिंग लेवल क्या है, इसके अंदर डेफिनेटली वेरिएशन मौजूद होती है कि बच्चा जिस घर से आया उस घर में रिसोर्सेज क्या हैं, उसका लर्निंग एक्सपोजर क्या है, उसके वालिदैन उसे किताबें ला के देते हैं या नहीं देते, या वो अफोर्ड करते हैं या नहीं करते, फैमिली के अंदर आपकी जो केयर गिविंग एनवायरनमेंट है वो रीडिंग की तरफ है या नहीं। ये तमाम चीज़ें हमें इंडिविजुअल लेवल पे असेस करनी पड़ती हैं। उसके बाद हम इन वेरिएशन को देखते हुए बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ बनाते हैं और उनके लिए मटेरियल चूज़ करते हैं जो उनकी एबिलिटीज़ को बेस्ट सूट करे और उसके बाद वो उसके ऊपर आसानी से प्रोग्रेस कर सकें। अगर ये मटेरियल बच्चों की डेवलपमेंट के मुताबिक नहीं होता इनिशियल एज में जो आप उनको दे रहे हैं रीडिंग के लिए या एक्टिविटीज़, तो बच्चे घबरा जाते हैं, डर जाते हैं और वो और रिलक्टेंट और हेजिटेंट होते हैं एकेडमिक्स की तरफ आने के लिए। E-Storybooks के अंदर क्या चीज़ें जो हमें हेल्प आउट कर सकती हैं, ये रिक्वायरमेंट बड़े आराम से सेटिस्फाई हो सकती है। आप जब E-Storybooks बच्चे के पास होती है तो वो एक्चुअली बच्चे की क्रिएटिविटी को सपोर्ट करती है, बच्चा मिल के पढ़ता है, उसकी कोऑपरेटिव प्ले जो होता है उसको सपोर्ट करती है, इनकरेज करता है। E-Storybooks में फ़ीचर्स ऐसे होते हैं जिसे बच्चे पिक एंड चूज़ कर सकते हैं, वैरायटी होती है जिसके अंदर एक्सप्लोर कर सकते हैं, डिस्कवर कर सकते हैं, ये एक्साइटमेंट उनकी इंगेजमेंट बढ़ाती है। उसके अलावा ये एक बहुत ही अहम टूल होता है जो इक्वली इम्पॉर्टेंट है बच्चों को। जब भी आप ई स्टोरी बुक भी उनके लिए लेने जा रहे हैं, आप उसको असेस करें कि क्या ये बच्चे इस्तेमाल कर लेंगे, क्या इसके अंदर जो फीचर्स हैं बच्चे उसको इफ़ेक्टिवली यूज़ कर लेंगे और इस ये उनकी एज के मुताबिक हैं, ये रिक्वायरमेंट जो है ये उनकी इंडिविजुअल इंडिविजुअल नीड के मुताबिक है या नहीं है। अगर वो नहीं होगी तो भी वो प्रॉब्लमेटिक हो सकती है।